Hello students, welcome back to organized knowledge channel. आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number five four class seventh, विषय गणित है और ये worksheet आपके लिए सेकेंड अगस्त 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet में बच्चों हम पूर्णांकों की गुणा के बारे में सीखेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन वो मिल जाए। सो बच्चों पूर्णांकों की गुणा करते हुए आपको क्या-क्या बातें याद रखनी है, ठीक है, कौन-कौन सा चिन्ह जो है वो कैसे लिया जाता है वो हम यहाँ पर जो है अच्छे से सीखेंगे, जो कि आपके लिए बच्चों बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो देखिए याद रखें, समान चिन्ह वाले पूर्णांकों की गुणा जब की जाएगी तो पूर्णांक कैसा आएगा, धनात्मक आएगा, ठीक है। और अगर विपरीत चिन्ह वाले पूर्णांकों की गुणा की जाएगी तो कैसा आएगा, ऋणात्मक पूर्णांक आएगा। यहाँ पर क्या मतलब है कि मान लीजिए माइनस जो है घटा का दो है, उसको आप घटा के दो से गुणा कर रहे हो तो आंसर क्या आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और आंसर आपका प्लस का चार आएगा, ठीक है। अब बात करें अगर विपरीत चिन्ह वाले पूर्णांकों की गुणा, तो देखिए माइनस दो है, इसको अगर आप दो से गुणा करते हो, दो किसका है, प्लस का है, तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आंसर तो चार ही आएगा बच्चों, लेकिन किसका आएगा यहाँ पे जो है चिन्ह है उसके सामने घटा का आ जाएगा। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे आपको बताया गया है पूर्णांकों को गुणा करते समय कोई दो चिन्ह ले और गुणा के बाद त्रिभुज से आपको तीसरा चिन्ह जो है वो प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए अगर आप प्लस और प्लस को गुणा करोगे, ठीक है, दो पूर्णांक हैं जो कैसे हैं, जमा के हैं, तो आपको उत्तर किस में मिलेगा, जमा में मिलेगा। उसके बाद देखिए अगर आप माइनस माइनस को क्या करोगे, गुणा करोगे, तो आपको उत्तर किस में मिलेगा, माइनस माइनस को करोगे तो आपको आंसर जो है वो आपका प्लस में आएगा। इसी तरह अगर आप प्लस और माइनस को गुणा करते हो तो आपका आंसर किस में आएगा बच्चों, माइनस में आएगा। अगर आप माइनस प्लस को गुणा करते हो तो आपका आंसर जो है वो माइनस में आएगा। तो आपको यही याद रखना है कि अगर आप प्लस प्लस वाले को करोगे तो आंसर प्लस में, समान जो है, जो सेम है ना, हमने पढ़ा ना समान चिन्ह वाले पूर्णांकों की गुणा, तो समान है तो हमारा आंसर जो है वो प्लस में आएगा। लेकिन अगर चिन्ह बदल जाते हैं तो आंसर जो है वो किस में आएगा बच्चों, आंसर हमारा माइनस में यानी घटा में आएगा। अब देखिए आपको क्या दिया गया है, नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न को हल करें, सही उत्तर का चुनाव करें और फिर सही बॉक्स में दिए गए रंग से भरें, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, या आपको यहाँ पे गुणा करना है, फिर आंसर देखना है कौन सा ठीक है, और इसी तरह से अपनी कॉपी में ऐसे बॉक्स बनाना है और फिर उसको उसी कलर से भर देना है। क्लियर? आप ऐसे भी कर सकते हो, जैसे अब आपका जो आंसर आएगा आप वो आंसर लिख के और उस बॉक्स को जो है क्या कर दें, कलर कर दें जो इसमें दिया गया है। जैसे दस को अब आप चार से गुणा करोगे तो बच्चों दस को अगर चार से गुणा करते हो तो यहाँ पे कितना आएगा, दस को चार से गुणा करोगे चालीस तो आएगा, लेकिन आप देखिए प्लस का आएगा या माइनस का आएगा, ठीक है, जमा का आएगा या घटा का, दोनों जो है घटा घटा के हैं, माइनस का दस है और माइनस का चार है, तो क्या आया, समान जो है पूर्ण समान चिन्ह है तो आंसर हमारा प्लस में आएगा। तो हमारा आंसर कितना आ गया, चालीस आ गया, ये आंसर हो जाएगा। तो आप ऐसे बॉक्स बना के उसमें लाल रंग भर देंगे। नेक्स्ट देखिए, माइनस का यहाँ पे घटा का ग्यारह है और जमा का नौ है, तो ग्यारह निम कितना हो गया, निन्यानवे, लेकिन किसका आएगा, घटा का आएगा, क्योंकि यहाँ पे एक जमा का है और एक घटा का है, तो ये आपका आंसर आएगा। क्लियर? अब देखिए आठ को सात से गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा, छप्पन आ जाएगा आंसर, लेकिन यहाँ पे भी एक प्लस का है और प्लस और जो है माइनस है, तो आंसर किसमें आएगा, घटा में आएगा, ये वाला आंसर हो जाएगा। बारह को पाँच से गुना करा, बारह पंजे साठ, तो ये तो दोनों ही किसके हैं हमारे, प्लस के हैं, तो ये वाला आंसर हमारा आ जाएगा, तो प्लस में ही रहेगा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करेंगे हम, तो ये आपको अपनी कॉपी में करना है। नेक्स्ट देखिए सेकंड दिया गया है, गुणा करें और उत्तर को गोले में भरें। तो यहाँ पे आपको गुणा करना है और जो भी आपका आंसर आएगा उसको आपको गोले में भरना है। यहाँ पे आपको देखिए दिया गया है माइनस पच्चीस और माइनस छः, ठीक है, घटा का पच्चीस घटा का छः, तो घटा का पच्चीस और घटा का छः आप गुणा करोगे तो क्या होगा, आंसर आपका एक सौ पचास आएगा, लेकिन आप बताइए प्लस में आएगा या माइनस में आएगा, बिल्कुल जो है आंसर हमारा प्लस में होगा, क्योंकि माइनस माइनस क्या होंगे, प्लस हो जाएंगे। उसके बाद देखिए आपके पास है बानवे, बानवे को चार से गुणा करोगे बेटा कितना आएगा, थ्री हंड्रेड सिक्सटी एट, क्लियर है, तीन सौ अड़सठ आएगा। अब एक प्लस का है और एक जो है माइनस का है, तो आंसर हमारा किस में हो जाएगा, माइनस में, माइनस का जो है आएगा तीन सौ अड़सठ। इसी तरह पंद्रह को पंद्रह से गुणा करोगे, यहाँ पे घटा का पंद्रह है, यहाँ पे भी घटा का पंद्रह है, समान चिन्ह हो गए तो उत्तर हमारा किस में आएगा, प्लस में आएगा, तो ये हमारा आ गया जमा का दो सौ पच्चीस उत्तर। क्लियर। उसके बाद देखिए घटा का सत्रह और जमा का सत्रह, दोनों को गुणा करना है, तो सत्रह सत्रह को गुणा करोगे आपके पास आएगा दो सौ नवासी और किस में आएगा, घटा में आएगा, क्योंकि दोनों ही क्या हो गए, विपरीत चिन्ह हो गए। क्लियर। तो इसी तरह से आपको अपना आंसर अपनी कॉपी में लिख लेना है ऐसे ही बना के। नेक्स्ट हम करेंगे प्रश्न तीन दिया गया है, सही उत्तर का मिलान करने के लिए रेखा खींचिए।
तो सही उत्तर का मिलान करने के लिए आपको देखिए यहाँ पे आपको कुछ दिए गए हैं क्वेश्चन और यहाँ पे उनके बॉक्स में उत्तर दिए गए हैं। सो यहाँ पे हम सबसे पहले ये मार्क कर लेंगे तीन, चार और पाँच, ठीक है। अब देखिए पंद्रह को चार से गुना करना है तो कितना हो गया, पंद्रह चौक साठ हो गया, तो दोनों ही घटा के हैं तो आंसर उत्तर जो किस में आएगा, प्लस में, तो ये आ जाएगा प्लस का साठ, ठीक है बेटा। तो ये आपका फर्स्ट का आंसर हो गया। सेकंड देखिए दस को आठ से गुना करना है, लेकिन किसका है दस, माइनस का है, घटा का दस है, तो आपका उत्तर किस में आएगा, घटा का अस्सी हो जाएगा। क्लियर। तो ये जो है हमारा दूसरे का उत्तर आ गया। तीसरा है नौ को घटा के पाँच से गुना करना है, नौ पंचे पैंतालीस, विपरीत चिन्ह है तो आंसर जो है किस में आएगा, आंसर आपका माइनस में आएगा, तो ये आपका तीसरे का उत्तर हो गया। उसके बाद देखिए दस को आठ से गुना करना है, दस अठे अस्सी, दोनों ही जमा के हैं तो आंसर भी हमारा प्लस में आएगा, ये हमारा फोर्थ का आंसर। जीरो को घटा के सात से गुना करना है, जीरो को बेटा किसी भी पूर्णांक से आप गुणा करोगे तो उत्तर कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। तो ये हमारा पांचवें का उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये टेबल अपनी कॉपी में बना लेनी है। तो ये थी आपकी आज की worksheet. I hope students आपको बच्चों worksheet क्लियर है। कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।